Good morning students, इस वीजिश में से कुछ questions मैंने आपको पहले भी करने के लिए दिये दे तो इनको स्टार्ट करते हैं Question number first x square plus 1 by x की 4 is equal to 322 x minus 1 by x आपको क्या होगा अगर मैं plus 2 plus 2 कर देता हूं तो यह आपका क्या होजाएगा plus 2 plus 2 यह आपका 324 18 का square होजाएगा और यह आपका x square plus 1 by x square का square होजाएगा उसके बाद आपको minus 1 1 करना है जब minus 1 1 करोगे तो x minus 1 का whole square होजाएगा और वो आपका 4 का square होजाएगा जब आपका minus 2 minus 2 जबाब करोगे तो तो आप देखो, मैं करके दिखाता हूं x की 4 plus 1 by x की 4 plus 2 is equal to 322 plus 2 यह x square plus 1 by x square आपका 18 का square होजाएगा इससे एक अंसिल हुआ, square से और इसमें से हम मैं माइनस 2 कर देता हूं माइनस 2, मुझे मानी करके देखना तो यह आपका plus है, आपका x square माइनस 2 कर देता तो x minus 1 का whole square और यह आपका 16 है तो 4 का whole square आएगा इससे एक एक x minus 1 x आपका 4 आएगा आपका 4 आएगा question number second solution मैं लेकर के दिखा रखा है question number second x minus p is the hcf of x square minus x minus 6 यह ना उन students के लिए अगर आपको questions आते हैं, जो question आपको आते हैं आप वीडियों पे आप आगे jump कर सकते हो, आगे jump करके बगला question करना हो आपको, x minus p is the hcf of x square minus x minus 6 और यह आपका है x square plus 3 x minus 8 यह कह रहा है यह आपका hcf है, और इन दोनों में कह रहा है कि आपका hcf और यह hcf आपका इक बढ़ा है, तो इनका hcf आप कैसे निकालोगे x square 3 to the 6 हो तो है minus 3 x plus 2 x minus 6 is miss x minus 3 2 x minus 3 1 आपका x plus 2, 1 आपका x minus 3 दो फेक्टर आपके, इसी तरीके से आपको इसके फेक्टर निकालने है यह आपका कितना है 16 है 16 है कितना है यह आपका x square plus 3 x minus 18 है यह आपका 18 क्या होता है आपका 6 3s है तो x square plus 6 x minus 3 x minus 18 इसमें से x common लिया तो x plus 6, x में से 3 common लिया minus 3 common लिया तो x plus 6, एक है x minus 3 एक है x plus 6 अब इन दोनों में जो common होता है वो hcf होता है, तो दोनों में highest common factor x minus 3 है, और यह कहारा है hcf आपका, x minus p है तो x x तो p है आपका, कितना होगे 3 आपका पूशे नम्हर 3 when graph of linear or parallel जब भी graph parallel होता है, तो वो सद आपका inconsistent होता है ऐसे नम्हर को x plus y is equal to z x square upon y square आपका एक formula होता है, जो आपको यादी करना पड़ेगा x की q plus y की q, z की q minus 3 x y z, x y z x square plus y square z square minus x y minus y z minus z x यह आपको formula याद करना ही आपको पड़ेगा अब यह कहा रहा है, x y z आपका 0 है तो जब आपका यह 0 के एकवल है आपका तो यह 0 है तो यह पूरा 0 हो जाएगा पूरा 0 होगा तो x cube यह इधर आके 3 x की z हो जाएगा आपका अब यह होगा आपका 3 x की z, इसको आपको सोल करना है, खुद से LCM लेके आप इसको सोल करोगे तो आपका यह आएगा, x a cube, y ke cube, z ke cube आपका 3 x by z दिया होता है, इस से काटोगे तो 3 answer आजाएगा अच्छा, इस questions में न, यह question as it is, एक दो बार exam में आचुका है तो मैं तो यह बोलूँगा, आपको इस form में अगर question आजाए, x, y, z, 0 और इस form में अगर question आजाएगा, तो सीध आपको याद रख लेना है, कि यह आपका 3 का इक वालोगा 3 answer आए the coordinate of point which is equidistance from 3, 7, 5, 3 will be, coordinate आपका 0, 0 होता है, तो 0, 0 आपका coordinate होता है, पर यह coordinate the coordinate of point which is equidistance from 3, 7, 5, 3 will be, पर यह आपका origin पर होता है, 0, 0, horizon इसने कहीं नहीं लिखा हुआ, तो the coordinate of the point which is equidistance from, अब यह कहा रहा है 3, 7 और 5, 7 से, जो यह x, y है, जो यह आपका point है, यह equidistance है, जब भी equidistance पर आजाता है कि यह दोनों से equal distance पर है तो 5 में 3 प्लस करके 2 से डिवाइड कर दो, और 7 में 3 प्लस करके 2 से डिवाइड कर दो, तो जब 5 में 3 प्लस करोगे, 8 को 2 से करोगे, 4 आएगा आपका और यह आप, जब 2 से डिवाइड करोगे, 5 आजागा आपका next, man standing in sunlight, find the set is equal to its side, यह कह रहा है कि एक आदमी कोई धूप में खड़ा हुआ है और उसकी जो परच्छाई है उसकी हाइड के कवल है, अगर ऐसा कभी भी आ जाते है तो आंसर सता 45 डिग्री होता है, यह 45 डिग्री मिलेगा आपको यह आपको मिलेगा 180 भाई 4, पाई भाई 4 आपको मिलेगा, इन में कोई भी आएगा, तो सीधा याद रखना है, सता 45 डिग्री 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 होता है, इन एड़ जोईनिंग फिकर, oh is the center of the circle, the value of देको फिल हुई है, यह देखो, कहारे है कि यह आपका 100 देखा है, कभी भी यह 100 दे देगा आपका, तो यह कितना हो जाएगा, यह करने के जुरूत inspections माने को पूसा क्पे value of the volume अगर कभी भी right circular center की radius दे दियो और इन्होंने volume पूछा है तो बस इसका square कर दो तो 4 और 25 आज़ेगा आज़ेगा अगर pi r square h pi r square h जब काटोगे अगर height सेम है तो फिर आपका यह answer आज़ेगा आपका बस square गर दो 4 और 2 का square 4 5 का square 25 आपका आज़ेगा sin theta plus cos theta is equal to 0 sin 10 इसमें देखो अगर यह 10 देदे 20 देदे 30 देदे 40 देदे 100 देदे 1000 देदे कुछ भी देदे आपको यह देखना है कि sin theta और cos theta sin counter cosic होता है तो sin 90 1 होता है तो अगर theta की जगे आप 90 degree लेटे कर लेते हो तो तभी यह 1 बनेगा और यह 1 का उल्टा भी 1 होता कभी 2 आएगा और किसी से यह बनने रहा तो जब यह 1 और 1 is equal to 2 होता है तो यहां पर भी sin theta 90 और यह 90 लेगे जब आप इसको 1 करोगे तो जब आप इसको 1 करोगे और तो 1 का 10 हो जाया कुछ बज़े तो 1 और 1 आपका सिधा 2 यांसर आएगा आपका इसका सेक X is equal to cos x find the value of sin x minus cos x सेक X किसका उल्टा होता है cos का उल्टा होता है तो 1 upon cos x is equal to 1 upon sin x sin x is equal to cos जब दोनों ब्राबर है तो अगर यह भी 1 है यह भी 1 है और 1 में से 1 minus करेंगे तो 0 आएगा तो 2 equal है तो sin x minus cos x 0 equal आपका उल्टा होता है तो आपका formula लगाना है 0 minus 3 call square plus 0 minus 4 call square तो 9 plus 16 25 का आपका 5 होता है अच्छा इसमें तो आपको यह देखना है अगर इस तरह का कोई भी सवाल आ जाता है जैसे 10 quote है आपका sign का कोसिक होता है close होता है आपका अब यह देखो आप अगर उपर नीचे वाले का sum अगर कभी भी 90 आ जाता है तो 6 4 यह 90 आगा तो इसका answer सीधा आपको 1 पे टिक लगा देगा तो सीधा आपका answer बना आ जाएगा और अगर formula से करना है तो formula से करने की जरद आपका formula देखो 1090 माइनस theta quote theta c square plus c is equal to minus 1 cq minus 1 aq minus b cube का formula क्या होता है a minus b square plus eb and plus b square अब इसमें देखो c minus 1 c square plus c दिया हो इसने minus 1 c square plus minus 1 और plus 1 0 तो 0 से जब कुछ भी करोगे multiply तो सबको 0 हो जाएगा sin theta into cos theta by 2 sin theta plus cos theta is equal to 0 आपको इसमें बस square करना है अगर एक बार आप square करके किसी भी चीज़ का root थोड़ा सा समझाने कैसने बतरों अगर यह 4 है चार का अगर एक बार मैंने square कर दिया तो 16 16 का मैं दुआरा root करूँगा तो मेरा 4 यह आजाएगा पस यही चीज़ है इसमें और कुछ नहीं अब यह sin theta plus cos theta का एक बार मैंने square कर दिया square करूँगा तो यह निकालने के लिए एक बार root मेर को करना पड़ेगा तो यह क्या होता sin theta into cos theta आपका दिया होए 1 by 2 आपका दिया होए तो बस इसकी चेगा आपको 2 into 1 by 2 करोए इससे एक खटेगा 2 आजाएगा अगर एक बार आपका 2 आजाएगा square करके तो root to answer हो जाएगा मैंने काता दूसरी बार आप root करोगे तो आपका answer हो जाएगा एन नमबर का तो एन नमबर का इनका टोटल नमबर से डिवाइड करते हैं तो एन से एन को डिवाइड करेंगा तो यह बच जाएगा बस आपका answer हो जाएगा यह देखो इस form में अगर कभी भी यह भी questions कई बार repeat हो जाते हैं जैसे यह आपका दिया हुआ है a b c a plus b b plus c c plus a यह आपका a b c अगर ऐसे series में इस तरीके के अगर कोई भी question आ जाते हैं तो इन सारे questions के answer 1 ही होते हैं चाहिए कोई भी question हो इनका answer 1 ही आते हैं तो सीधा आप 1 पर भी tick करोगे तो आपका answer सही हो जागा अपका ठीक है और अगर solve करके देखना है तो यह आप देखो यह divide है तो x a minus b हो जाएगा यह x b minus c हो जाएगा उपर जाके divide है तो power में पावर माइनस हो जाती है तो c minus से हो जाएगा यह हो गया आपका a minus b a plus b बस यह power से power जब multiply करो a square minus b square क्योंकि a square minus b square का formula a minus b plus b हो जाएगा इसका b square minus c square इसका c square minus c square सारे कट जाएगे 0 पचे का x की 0 is equal to 1 यह आपको पता ही है तो 3 जा 6 तो 3 answer हो 12 हो जाएगा तो 3 4 जा 12 4 20 हो जाएगा तो 4 5 जा 25 alpha 1 the root of the equation x square plus x plus b square to 0 solution अगर देखो जो सोलूशन बिल्खुल मत देखो जितने की questions है math करने का सबसे बढ़ी है तरीका होता है कि questions देखो एपने आप solve करो बिल्कुल जब यह लगए ना कि आंसर मैच नहीं हूँ आज आसा नहीं हो तब सोल गर रहें ने तो अपने आप सोल गर होगे ना तो ही मैं था आपके समझ में अच्छे से आपाइगा दो रूट है अब यह कहा रहा एक स्कॉर प्लस एक्स प्लस बी इस इकोल टू जिरू X से पहले जो भी होता है वो बी तो यह माइनस यह होगा तो एक से पहले जो भी होता है तो यह मैनस से पोट गरो बस आ नोसरा जाए अब यह पूछर आपके से अल्फा स्कॉए अपन बी और प्लस बीता स्कॉएर ऐका यदि отмет बीटा को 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 बीटा क तो alpha square, a square plus b square plus 2b, दो 2 alpha बीटा, or is equal to a square ही हो जाएगा, minus a, अब यह alpha b, b होता है, तो यह होगा, आपका 2b होगा, इधर आके क्या हो जाएगा, a square minus 2b, बस इसके जगे, alpha b की जगे, a square minus 2b रखे, और बाप solve करना अपने, आपका अंजर में जोगा है, फिर कोई problem आप इसमें से साथ अपना check करके देख सकते हैं, यह आपका solution में न कर दिया, पर पहले solution मत देगा, कभी पहले समझने के कोशिश करो ने तो problem होता है, वो फिर आप next में करते हैं, और इनको सबको आप इसने आप sorry करके मुझे send करने साथ कोशिश, ठीक है, thank you.